हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Tally with Vishnu sir में। तो आज हम फिर एक नया वीडियो लेके आए हैं reversing journal और optional voucher का, ठीक है। तो reversing journal का उपयोग क्या होता है, optional voucher का उपयोग क्या होता है, कहाँ करते हैं लोग, ये सारे चीज़ के बारे में जानकारी आपको इस वीडियो में दी जाएगी, ठीक है। तो इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए और बताइए वीडियो कैसा लगा, ठीक है। चलिए reversing journal के बारे में बताते हैं। ये एक ऐसा टॉपिक हम बताने जा रहे हैं आपको कि ये बहुत लोग नहीं जानते हैं और बहुत लोग बहुत जगह स्किप भी किया जाता है इस बात को, ठीक है, इस वाउचर्स को। तो ये वाउचर्स बहुत ही इंपॉर्टेंट वाउचर्स है जिसका उपयोग हम लोग अपने बिजनेस में करते हैं। देखिए reversing journal के लिए कुछ लिखा हुआ हम लिखे हैं और इसको आप चाहें तो आप वीडियो पॉज करके लिख सकते हैं, आप लिख लीजिए। लिखा हुआ है reversing journals are special journal that are automatically reverse after specific date. मतलब यह कैसा जर्नल, स्पेशल journal voucher होता है जो ऑटोमेटिक रिवर्स हो जाता है किसी स्पेसिफिक डेट पे, जो आप डेट डालेंगे उस डेट पे। रिवर्स होने का मतलब क्या है कि जब आप इसको रिकॉर्ड कराइएगा उस समय ये इफेक्ट नहीं डालता है, बट ये इफेक्ट कब डालता है, जब आप जब आप इसको चाहिएगा कि ये इफेक्ट डाले उस समय इफेक्ट डालता है, ठीक है। यहाँ लिखा हुआ है reversing journal are create on a date on the effect of the voucher will remain till that date. मतलब कि ये जब आप जिस डेट पे रिकॉर्ड करेंगे उस डेट पे इफेक्ट नहीं डालेगा, यह उस दिन तक का इंतज़ार करेगा जिस दिन आप रिमेन डेट डाले होंगे, जब आपको चाहिए, ठीक है। यहाँ साफ साफ लिखा हुआ है कि these are these are vouchers that will not directly affect ledger और financial report of the company. किसी कंपनी के फाइनेंशियल रिपोर्ट पे डायरेक्ट इफेक्ट नहीं डालता है। यह बहुत ही यूजफुल टूल्स है। अगर आपको ज़रूरत पड़े मंथली या क्वार्टरली या हाफ ईयरली रिपोर्ट बनाने का, उसमें एक्सपेक्टेड एक्सपेंस या इनकम को दर्शाने का, तो आप इस वाउचर्स का उपयोग कर सकते हैं। जैसे एग्जांपल के तौर पे हम लिखे कि पे पाँच हज़ार रेंट ऑफ अप्रैल मंथ, और एक और एग्जांपल लिखे पे पचास हज़ार सैलरी ऑफ अप्रैल मंथ। कहने का मतलब इस वाउचर का उपयोग हम लोग तब करते हैं जब किसी स्पेसिफिक मंथ का हमें प्रॉफिट लॉस निकालना होता है, क्योंकि आपको पता है कि अगर हम रेंट किसी रूम का दे रहे हैं, किसी मकान का या फिर किसी शॉप का हम अगर रेंट दे रहे हैं तो वो एक तारीख से पाँच तारीख तक के बीच में दिया जाता है, और सैलरी अगर दी जाती है तो एक तारीख से दस तारीख तक के बीच में। लेकिन हमको प्रॉफिट एंड लॉस अगर एक तारीख को निकालना है तो हम पाँच तारीख वाला एंट्री हम एक ही तारीख में कर लेंगे, या इकतीस तारीख में या तीस तारीख में कर लेंगे, ठीक है। उस तरीके से एंट्री कहता है कि हम एंट्री आज कर दिए कि तीस तारीख को, मतलब सॉरी पाँच तारीख को हमको सैल रेंट देना है, तो हम इकतीस तारीख का ही एंट्री कर लेंगे कि ये पाँच तारीख जैसे ही आएगा उस दिन ये इफेक्ट डाल देगा मेरे कैश पे, मतलब मेरे कैश को घटा देगा। हम सैलरी दस को देना है फिर भी हम एंट्री करा देंगे इकतीस तारीख को कि दस तारीख को मेरा सैलरी जाएगा, तो कैश को ऑटोमेटिक घटा देगा। तो हम चाहते हैं कि एंट्री करे और किसी स्पेसिफिक डेट पे रिवर्स हो, उसके लिए हम लोग यूज करते हैं क्या, reversing journal voucher, जिसका शॉर्ट की होता है एफ टेन। देखिए यहाँ लिखा हुआ है ब्रैकेट में एफ टेन, एफ टेन क्या है, शॉर्ट की है, ठीक है। अब देखिए इसमें दो तीन चीज़ें और लिखे हुए हैं कि you can also view reversing journal voucher from the day book. आप हमेशा इसको देख सकते हैं reversing journal vouchers को डे बुक में, मतलब कि एक वाउचर टाइप होता है। इस वाउचर टाइप का शॉर्ट की भी आपको क्या बताए, एफ टेन, आप एफ टेन से इसे खोल सकते हैं। यहाँ पे एक और लाइन हमने नोट में लिखा है कि use scenario to see the effect of reversing journal entries on reports and statement. मतलब कि आप जब सिनेरियो बनाएंगे, सिनेरियो एक अलग वीडियो ही हम आपको बना के बताएंगे। जब आप सिनेरियो बनाइएगा उस समय reversing journal अपना इफेक्ट डालता है, अपना इफेक्ट दर्शाता है, ठीक है। अब आते हैं देखते हैं how to enable reversing journal voucher. ये एनेबल कैसे होता है, F eleven F one accounting features में जाइएगा तो एक ऑप्शन ही होता है use reversing journal and optional voucher, yes, ठीक है, उसको एक्सेप्ट कराना है। तो हम वीडियो को आगे बढ़ाते हुए देरी नहीं करेंगे और हम एक कंपनी देखिए बनाए reversing journal and optional का। तो हमको ऑन करने के लिए क्या करना होगा, एफ इलेवन और एफ वन बटन दबाना होगा। जैसे ही दबाएंगे तो देखिए यहाँ पे मेरा कर्सर कहाँ जाना चाहिए, reversing journal and optional voucher के पास, यहाँ पे। तो हम अपने इंटर बटन को प्रेस करके या टैब बटन को प्रेस करके इसको क्या कर लेंगे, यस करके इसको एक्सेप्ट करा देंगे। जैसे ही आप एक्सेप्ट कराइएगा तो आपके सामने reversing journal voucher ऑन हो जाएगा। वाउचर कहाँ दिखता है, अकाउंटिंग वाउचर में जाइए और एफ टेन बटन दबाइए। कौन सा बटन, एफ टेन। देखिए यहाँ पे reversing journal voucher खुल के आपका ओपन हो गया। अब हम एक सेटिंग करते हैं, यहाँ पे बाई बाई है, टू बाई है, इसको हम लोग सी आर डी आर बना लेते हैं। तो एफ ट्वेल्व से सेटिंग होता है, ये हम पहले भी आपको बता चुके हैं। आप इसको डी आर सी आर कर सकते हैं। इसमें एक और सेटिंग है सिंगल एंट्री मोड का, उसको भी हम ठीक कर लेते हैं क्योंकि वो परेशान करेगा, ठीक है। तो हम यहाँ तक आ गए, एफ टेन बटन दबा लिए, देखिए reversing journal खुल गया। चलिए अब हम क्वेश्चंस को पढ़ते हैं। क्वेश्चंस, अब देखिए नीचे एक स्टेप देख लेते हैं, how to record reversing journal voucher. हम रिकॉर्ड कैसे करेंगे, gateway of Tally, accounting voucher, और उसमें एफ टेन प्रेस करेंगे तो क्या खुलेगा, reversing journal voucher. Select particular either C R और डी आर, जो आपसे मांगा जाएगा वो आप दीजिए। उसके बाद amount based on question, accept all. चलिए क्वेश्चन पे क्या है, क्वेश्चन है कि पे पाँच हज़ार रेंट ऑफ अप्रैल मंथ, मतलब अप्रैल मंथ का रेंट हम पे करेंगे पाँच हज़ार रुपये, ठीक है। तो अब बताइए कि रेंट इनडायरेक्ट एक्सपेंस है, आज जब इनडायरेक्ट एक्सपेंस है तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, तो इसके लिए हमें एक काम करना होगा, रेंट का लेजर बनाना होगा। चलिए बनाते हैं। यहाँ गए अकाउंटिंग इन्फो लेजर और क्रिएट कर लिए किसका, रेंट का। ये किसके अंडर में होगा, इनडायरेक्ट एक्सपेंस के अंडर में। एक्सेप्ट करा लिए। कैश का लेजर ऑटोमेटिक बना होता है। दूसरे क्वेश्चन के लिए भी अभी ही बना ले रहे हैं, सैलरी बनाना होगा।
सैलरी ये भी इनडायरेक्ट एक्सपेंस ही होगा, इसको भी बना लिए। अब हमको क्या करना, वाउचर बनाना है, reversing journal प्रेस किए। अब बताइए रेंट देंगे तो पैसा आएगा कि जाएगा? पैसा एक रियल अकाउंट है और जाएगा तो हम उसको क्रेडिट रखते हैं। तो रेंट दिए कितना रुपया, पाँच हज़ार रुपया, और सी आर में क्या होगा, कैश। ये कब इफेक्ट डाले, तो यहाँ पे आप ट्रांजेक्शन अप्रैल मंथ का है तो ये एक मई में डाले, हमने एंट्री करा लिया, ठीक है। उसी तरीके से सैलरी भी देना हो तो सैलरी को भी हम इसी तरीके से एंट्री करेंगे, पचास हज़ार दूसरा क्वेश्चन है और कैश में दे देंगे। और यहाँ पे ये कब इफेक्ट डाले, एक मई में, एक्सेप्ट करा लिए। इसी तरीके से reversing journal का एंट्री किया जाता है। अब नीचे लिखा हुआ है how to show reversing journal voucher entries, इसको हम लोग देखेंगे कैसे, gateway of Tally, display, exception report और reversing journal voucher. चलिए आइए, डिस्प्ले में गए, एक्सेप्शन रिपोर्ट में गए और यहाँ पे देखिए तो reversing journal दिख रहा है। आप इसको जैसे ही खोलेंगे तो देखिए दिखा रहा है अप्रैल महीने में दो गो वाउचर एंट्री हुआ है। इसको खोलिएगा तो देखिए यहाँ दोनों वाउचर आपके सामने दिख रहा है, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से हम लोग reversing journal का एंट्री करते हैं। इसका काम आपको दिखाई दिए कि हम अपने फ्यूचर्स के ट्रांजेक्शन को अगर हमको रिकॉर्ड करना होगा तो हम reversing journal voucher में रिकॉर्ड करते हैं, ठीक है। तो अगला हम लोग का टॉपिक था optional voucher. इस वाउचर को भी देख लीजिए, optional voucher का काम क्या है, optional voucher का यूज हम लोग कैसे करते हैं, इस बात को भी देख लीजिए। तो optional voucher का उपयोग हम लोग देखें, लिखा हुआ कि this is also non accounting voucher but like a memo voucher, मतलब कि sorry but unlike a memo voucher, मतलब यह नॉन अकाउंटिंग वाउचर होता है लेकिन मेमो वाउचर जैसा नहीं होता है। This is a this is not a separate voucher type, मतलब ये कोई वाउचर टाइप नहीं होता है। You can mark an existing voucher, मतलब कि आप इसको बना सकते हैं ऑप्शनल, ठीक है। कैसे बनेगा वो सारा चीज़ें यहाँ लिखा हुआ है। ये किस किस केस में होता है, रिकॉर्ड इनकम्प्लीट ट्रांजेक्शन, वैसा ट्रांजेक्शन जो इनकम्प्लीट हो, इसको आप लिख लीजिएगा और इसको पढ़िएगा तो समझ में आएगा। इसमें लिखा हुआ फॉरकास्ट future sale, भविष्य में आपको सेल करना हो तो, या क्रिएट estimate. इस बात को हमेशा दिमाग में रखिएगा, estimate बनाने के लिए यूज किया जाता है कौन सा वाउचर, optional voucher. अब estimate क्या होता है इस बात को समझेंगे, estimate कैसे बनेगा, estimate को क्या बोलते हैं बिजनेस लैंग्वेज में, तो बिजनेस लैंग्वेज में quotation बोला जाता है। क्या बोला जाता है, quotation. अब देखिए लिखा हुआ है कि Raghu create an estimate of flex board, flex board दो पीस, ये रेट है मेरा। इसमें भी वही चीज़ लिखा हुआ है कि you can also view optional voucher from the day book, use scenario, ये भी इफेक्ट डालता है सिनेरियो को। और एक चीज़ और लिखा हुआ है कि you can alter and convert an optional voucher into a regular voucher when you decide to consider the entry into your books, मतलब कि आप कन्वर्ट कर सकते हैं ऑप्शनल टू रेगुलर वाउचर और रेगुलर टू optional voucher, ठीक है। अब कैसे करते हैं ये भी आप, आपको आगे मिलेगा।
ऑन कैसे होगा, how to enable optional voucher, press F eleven F one, और ये सेटिंग्स जो कि हम लोग reversing journal के लिए ही किए, ठीक है। अब आगे आते हैं how to record optional voucher. हम लोग optional voucher को रिकॉर्ड कैसे करेंगे, तो get to F Tally accounting voucher, press any voucher key, कोई वाउचर की जो आपका लिखा हुआ फिर नीचे कि and press control plus L, काहे के लिए, ऑप्शनल बनाने के लिए। Select particular either C R और D R, give amount based on question, accept all. अगर मान लीजिए सी आर डी आर का क्वेश्चन नहीं है, वाउचर टाइप का क्वेश्चन नहीं है, सॉरी इनवॉइस का है, तो उसमें भी आपको सी आर डी आर डालने की तो कोई आवश्यकता नहीं है, आप उस तरीके से भी बना सकते हैं, ठीक है। तो देखिए हम लोग कैसे उसको भी बनाते हैं। तो आइए हम देखते हैं कैसे कैसे इसको भी सेट करेंगे। तो अब देखिए हम चलते हैं इसको कैसे बनाते हैं। ये तो क्वेश्चन मेरा यही है कि Raghu create an estimate of flex board. चलिए टैली में हम कैसे फ्लैक्स बोर्ड का बनाते हैं, ठीक है। देखिए सेटिंग तो कोई करना नहीं है, हम estimate बना के किसी को देना है तो एफ एट में ही बनाएंगे क्योंकि सेल ही करना होगा। और ऑप्शनल बनाने के लिए क्या ऑप्शन था, control plus L. Control plus L जैसे ही क्लिक किए देखिए ऑप्शनल यहाँ बन गया। क्या करना है, रघु का एक लेजर बनाएंगे तो अल्ट सी आप जानते होंगे पहले से, नहीं जानते तो आप पिछला वीडियो जरूर देखिए। Sundry creditor, sorry sorry sundry debtor, क्योंकि बेचना है ना हमको, सन्ड्री डेटर। और यहाँ पे एक सेल्स का लेजर बनाएंगे, यहाँ पे उसका अंडर क्या होगा, सेल्स अकाउंट, एक्सेप्ट करा लीजिए, ठीक है। क्या बनाना था, flex board. Flex board PC में बनता है, उसका यूनिट पीस होगा। और यहाँ पे ले लिए कितना पीस था सर, दो पीस था, और इसका रेट था दस हज़ार रुपया पर पीस, दस हज़ार रुपया लिख लिए पर पीस। और इसमें देखिए एक और चीज़ लिखा हुआ है कि पाँच सौ रुपया पर पीस फिटिंग चार्ज। तो फिटिंग चार्ज की एंट्री कैसे की जाती है, तो डिस्काउंट में आपको पढ़ाए होंगे कि ग्रॉस अमाउंट के नीचे, और अब अल्ट सी करेंगे F I double T I N G fitting charge, ठीक है। किसके अंडर में बनेगा, इनडायरेक्ट एक्सपेंस भी होगा ये भी, क्योंकि छोटा खर्चा है। और रेट के सामने वैसे वैल्यू को लिखा जाता है जो परसेंटेज के बेस पे होता है। तो यहाँ पे पाँच सौ रुपये फिटिंग चार्ज, ये तो अमाउंट के बेस पे है तो वो अमाउंट के पास रखेंगे, ठीक है। पाँच सौ रुपया पर पीस, तो दो पीस बनाने के लिए कितना लगेगा, तो अगर जटिल नहीं है तो आप पाँच सौ गुना दो मुँह से कर लेते हैं, लेकिन जटिल होगा तो क्या करेंगे, अल्ट के साथ सी, नीचे कैलकुलेटर खुल जाएगा और लिख लीजिए पाँच सौ गुना दो, इंटर बटन बराबर बराबर कुछ नहीं देना है, इंटर बटन दबाइएगा आपके सामने वहाँ एक हज़ार आ जाएगा, एक्सेप्ट करा लीजिए, बन तो गया optional voucher. अब इसमें हम एक और चीज़ लिखे हैं how to show, ये अभी स्किप कर रहे हैं, थोड़ा सा एक मिनट के बाद बता देंगे। How to show optional voucher आप देखेंगे कहाँ पे, तो वहीं पे जाना होगा डिस्प्ले में एक्सेप्शन रिपोर्ट, और उसके बाद दिखेगा आपको optional voucher. जैसे ही optional voucher पे खोलिएगा तो देखिए दिख रहा है सेल्स का एक, अगर इसको प्रिंट भी करते हैं तो प्रिंट कीजिएगा तो देखिए ये डिफ़ॉल्ट, सॉरी सॉरी ये तो प्रिंट ऐसे हो गया ना, कहाँ गया टैली, फिर से खोलना होगा हमें। चलिए कोई बात नहीं, हमने प्रिंट प्रीव्यू नहीं कर रखा था, वो डायरेक्ट प्रिंट चला गया प्रिंटर में। अच्छा कोई बात नहीं है। अब देखिए प्रिंट जैसे कीजिएगा तो वहाँ पे क्या दिखता है, वहाँ पे प्रीफॉर्मा इनवॉइस दिखता है। हम क्या करते हैं, उसी वाउचर को ओपन कर लेते हैं, ये ऑप्शनल है। और जैसे ही अल्ट पी किया तो देखिए यहाँ पे प्रिंट प्रीव्यू नहीं था, आप विथ प्रिंट प्रीव्यू कर लीजिए, यहाँ से यहाँ पे ऑप्शन देता है। और अब यहाँ पे यस कीजिए, देखिए यहाँ पे क्या दिख गया है, सेल्स इनवॉइस नहीं, प्रीफॉर्मा इनवॉइस। प्रीफॉर्मा इनवॉइस का मतलब क्या कि ये कोई ओरिजिनल इनवॉइस नहीं है, ये प्रीफॉर्मा है। इसको हम लोग quotation भी यहाँ चेंज कर सकते हैं। ये सारे चीज़ें आपको बताए हैं, quotation कैसे लिखा जाता है, इस इनवॉइस का नाम कैसे बदला जाता है, इनवॉइस का नंबर वगैरह कैसे बदला जाता है, ये सब हम ऑर्डर प्रोसेसिंग के वीडियोज़ में ही बता दिए हैं। ऐसे देखिए अगर आपको फिर से देखना हो तो आप कहाँ जाएंगे, कुछ नहीं करना है, आप इसके नाम को भी बदल सकते हैं, प्रिंटिंग में क्या नाम है तो आप पहले यहाँ पे एक हम लिखें, यहाँ पे इसका नाम क्या है, how to create a voucher type default to optional. हम ऑप्शनल ही डायरेक्ट कैसे बनाएंगे, तो जाना कहाँ होगा, अकाउंट इन्फो, वाउचर टाइप और क्रिएट कर लीजिए। जो भी आप नाम लिखना चाहते हैं लिख सकते हैं, O P T I O N L optional voucher. और यहाँ पे ये किसके अंडर में बनेगा, सेल्स के अंडर में। आप नंबर बदलना चाहते हैं तो आप यहाँ कर सकते हैं ऑटोमेटिक, और इसको यस, दो डिजिट में हो यस कर दो। और यहाँ पे क्या हम लिखना चाहते हैं, जैसे मान लीजिए आप लिखना चाहते हैं quotation है, Q U O T quotation number, इस तरीके से करके कोई कोई लिखता है, ठीक है। तो आप लिखना चाहते हैं तो डाल सकते हैं Q O T N O quotation number हो गया, आप यहाँ पे एक्सेप्ट करा सकते हैं। अब देखिए ये ऑप्शन आपको यस करना होगा, make this voucher type as a optional by default, इसको यस कर लीजिएगा। तो अब आपको इस optional voucher, अब देखिए यहाँ पे अगर आपको ये करना है कि हम डिफ़ॉल्ट वाउचर का टाइप कैसे ये करेंगे, तो ये हर एक एक चीज़ आपको दिखाएगा, ठीक है। अब आप गए कहाँ पे, वाउचर खोलिए एफ एट, तो यहाँ पे पाएंगे ऑप्शनल खोलना है कि सेल्स, तो ऑप्शनल पे क्लिक कर लिए। अब देखिए यहाँ पे हमको कंट्रोल एल करने की कोई आवश्यकता नहीं हुई। मान लीजिए रघु को ही फिर से कर दे रहे हैं एक और एंट्री, फ्लैक्स बोर्ड अब की बार पाँच पीस का कर दे रहे हैं, और अब की बार आठ पाँच पाँच सौ रुपये का ही कर रहे हैं, फिटिंग चार्ज नहीं, ठीक है। अब आप इसको एक्सेप्ट करा के देखिए, अल्ट पी करके देखिए, प्रिंट करके। अब प्रिंट करके देखिएगा तो देखिए अब यहाँ पे देखिए इनवॉइस नंबर क्या हो गया, Q O T quotation number one, proforma invoice लिखा हुआ दिख रहा है सब कुछ, हर एक एक चीज़ें आपको दिखेगी। तो यहाँ तक में हमको तो नहीं लग रहा है कि यहाँ तक किसी तरीके का दिक्कत हुआ होगा। तो आपके साथ ये जो वीडियो का ये पीडीएफ है, ये पीडीएफ आपके सामने है, आप स्क्रीनशॉट्स ले सकते हैं। reversing journal का एक बार है, इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिए। उसके बाद एक बार और नीचे कर देते हैं, दो गो स्क्रीनशॉट में reversing journal आ जाएगा। और अब की बार ऑप्शनल का ले लीजिए लोग, और एक पर और हो गया तो ऑप्शनल भी ख़त्म हो गया, ठीक है। तो हम चाहेंगे कि इस तरीके के वीडियो छोटे-छोटे आपको मिलते रहेगा, तो आप अच्छे से पढ़िए इस चीज़ को। और इसमें का तीन चीज़ हमको बताना था, मेमोरेंडम, ऑप्शनल और reversing journal. मेमोरेंडम voucher अभी तुरंत तत्काल के वीडियो में, लास्ट वीडियो मेमोरेंडम का ही है, तो उसको पढ़ाए हैं, तो आप उसको भी देखिए, जानिए। धन्यवाद।